चलिए दोस्तों बात करने वाले हैं Tata chemicals के बारे में। बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है क्योंकि एक बड़ी डील अब ये कंपनी करती हुई नजर आ सकती है। तो अगर कुल कीमत की बात करें तो लगभग 500 से लेकर और 700 मिलियन डॉलर के आसपास कुल कीमत इसकी बताई जा रही है। तो बड़ी डील है, बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे ये भी समझना ज़रूरी है कि ये डील किससे संबंधित है। दोस्तों आपको पता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इन दिनों तेज़ी के साथ में बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का मार्केट की अगर बात करें तो उसके अंदर लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है। और ये जो डील है ये बैटरी मटेरियल बिजनेस के रिगार्डिंग है। तो लंदन के अंदर एक कंपनी है जॉनसन मैथी, तो इसके साथ में ये डील की जा सकती है। यहाँ पे जो ये चर्चाएं चली हैं तो फिलहाल की डेट में कंपनी के जो दो पर्सन हैं उनके माध्यम से सारी चीज़ें पता चली हैं। तो अब टाटा की ये कंपनी है, बड़ी हलचल देखने को मिलेगी। ओवरऑल दोस्तों बताना चाहूँगा कि अब ये जो बैटरी से रिलेटेड कंपनी है वो पहले से ही चर्चाओं में है, तो आप इन्हें फोकस करके रखें और कहीं ना कहीं इनके अंदर आपको तेज़ी देखने को मिल सकती है। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि लगभग 500 से लेकर 700 मिलियन डॉलर के आसपास कुल कीमत है इस डील की। तो ये कब होगी इसके बारे में अभी प्लान नहीं किया गया है, लेकिन हाँ ये बात ज़रूर है कि ये डील फ्यूचर के अंदर हम लोग को होती हुई नजर आएगी, जिसका कहीं ना कहीं ओवरऑल पॉजिटिव इंपैक्ट हमें शेयर के अंदर देखने को मिलेगा। देखिए शेयर की बात करते हैं तो आठ सौ पचपन रुपये के आसपास ये कारोबार कर रहा है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली, पाँच परसेंट से ज़्यादा की गिरावट आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है। और यही सिलसिला आपको पिछले एक महीने के अंदर भी देखने को मिल रहा है। ओवरऑल लगभग पाँच परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली। लेकिन अगर आप नज़र डालते हैं पिछले छः महीनों की तो शेयर बहुत तेज़ी के साथ में ऊपर की तरफ दौड़ता हुआ नजर आया था और अब इसके अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। एक लेवल मैं आपको बता देता हूँ, लगभग ग्यारह सौ अट्ठावन रुपये से ऊपर के लेवल आपको शेयर के अंदर देखने को मिले थे, लेकिन उसके बाद इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। लॉन्ग टर्म के हिसाब से बेहतरीन कंपनी मानी जाती है। पिछले एक साल की अगर बात करें तो लगभग एक सौ ग्यारह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको शेयर के अंदर देखने को मिल चुकी है। अब देखिए share price लगातार दौड़ रहा है, लेकिन कंपनी के जो बेसिक्स हैं उनके बारे में जानकारी जरूर होनी चाहिए, क्योंकि पिछले पाँच साल में भी तेज़ी देखने को मिली और अगर लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें तो भी ये शेयर ऊपर की तरफ दौड़ता हुआ नजर आया। इस कंपनी को आखिरकार कहाँ से अर्निंग हो रही है, तो यहाँ पे जो प्रमुख तथ्य निकल कर आए हैं, जैसे कि बेसिक केमिकल से ये कंपनी लगभग 75% का रेवेन्यू अर्न करती हुई नजर आती है। सोडा ऐश से लगभग 56% का रेवेन्यू इस कंपनी का हो रहा है। इसी तरीके से सोडियम बाइकार्बोनेट से लगभग 4% का रेवेन्यू ये कंपनी अर्न करती है। साल्ट से लगभग ग्यारह दशमलव पाँच परसेंट का रेवेन्यू ये कंपनी अर्न करती है। टाटा सीमेंट की बात करते हैं तो लगभग चार परसेंट का रेवेन्यू वहाँ से कंपनी अर्न करती हुई नजर आ रही है। इसी तरीके से स्पेशलिटी केमिकल्स की बात करते हैं तो 25% का रेवेन्यू वहाँ से कंपनी अर्न करती हुई नजर आ रही है। और एग्रो साइंस में देखें तो लगभग 16% का रेवेन्यू वहाँ से अर्न कर रही है। तो काफ़ी बड़ा जो है क्षेत्र है इस कंपनी का। और ये कंपनी कहाँ कहाँ दिखाई दे रही है, जैसे कि न्यूट्रिशनल साइंस के अंदर ये कंपनी है और मटेरियल साइंसेस के अंदर ये कंपनी है, एनर्जी साइंसेस के अंदर ये कंपनी है। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर ज्योग्राफिकल सेगमेंट की बात करें तो लगभग 65 परसेंट का रेवेन्यू अमेरिकन कंटेंट से इस कंपनी को प्राप्त होता है और 25 परसेंट का रेवेन्यू इंडियन कंटेंट से प्राप्त होता है और बाकी का यूरोप से, अफ्रीकन जो कंट्री है वहाँ से इस कंपनी को इनकम होती है। तो बड़ी कंपनी है और बड़ी हलचल कंपनी के बिजनेस के अंदर पहले से ही हम लोग को देखने को मिल रही है। साथ ही दोस्तों बताना चाहूँ कि अगर कंपनी की मार्केट वैल्यूएशंस की बात करते हैं तो इक्कीस हज़ार सात सौ उनचास करोड़ की ये कंपनी है। ये कंपनी, ये जो शेयर है आठ सौ पचपन रुपये का, धीरे धीरे करके बढ़ रहा है। अब यहाँ पे हम लोग को दो फायदे हो रहे हैं, एक तो रिटर्न हमारे अच्छे खासे बन रहे हैं, साथ ही में ये कंपनी हम लोग को डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है। आर ओ सी और आर ओ ई दोनों ही इस समय पॉजिटिव चल रही हैं। फेस वैल्यू की बात करते हैं तो लगभग दस रुपये की है। तो फ्यूचर के अंदर संभावना ये भी है कि कहीं ना कहीं ये स्टॉक स्प्लिट भी हो सकता है। फिलहाल के डेट में जो प्राइस चल रहा है वो 50 डेज़ के डीएमए से नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन 200 डेज़ के डीएमए से ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। डिविडेंड अच्छा खासा देती है। डिविडेंड पे आउट की बात करते हैं तो लगभग तिरालीस परसेंट के आसपास निकल कर आ रहा है। हाल फिलहाल में सेल्स के अंदर कुछ दिक्कत देखने को मिली थी तो स्टॉक के अंदर गिरावट भी देखने को मिल चुकी है। ओवरऑल देखा जाए तो कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग तो हम लोग को देखने को मिलती ही रहती है। यहाँ पे अगर देखें तो जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी का प्रदर्शन है, सेल्स बढ़ती हुई नजर आई थी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, प्रॉफिट के अंदर गिरावट देखने को मिली थी। 221 करोड़ का प्रॉफिट ये कंपनी जनरेट करती हुई नजर आई थी। पिछली बार लगभग दो सौ अठासी करोड़ का प्रॉफिट इस कंपनी ने दिया है। अब देखिए यहाँ पे अगर कंपनी की बैलेंस शीट के बारे में बात करते हैं तो रिजर्व्स अच्छे खासे हैं कंपनी के पास में और लगातार बढ़ भी रहे हैं। सोलह हज़ार एक सौ दस करोड़ के आसपास रिजर्व्स हैं इस कंपनी के पास में। मार्च 2021 की बात करते हैं तो मात्र चौदह हज़ार करोड़ के रिजर्व्स हुआ करते थे। खाली ऐसा नहीं कि रिजर्व्स बढ़ रहे हैं, यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो बोरोइंग्स है, बोरोइंग्स के अंदर भी लिटिल बिट इसके अंदर तेजी देखने को मिली है। तो देखिए बोरोइंग्स बढ़ने के पीछे कई कारण हो सकते हैं, बिजनेस के अंदर एक्सपेंशन करते हुए नजर आते हैं या फिर किसी अन्य कारण की वजह से बोरोइंग्स के अंदर हम लोग को बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। फिलहाल की डेट में देखा जाए तो जिस तरीके से कंपनी की परफॉर्मेंस दिखाई दे रही है तो यहाँ पे बोरोइंग्स ओवरऑल लॉन्ग टर्म के हिसाब से हम लोग को गिरती हुई नजर आ रही है, क्योंकि ये आंकड़ा हम लोग को देखने को मिला था मार्च 2020 में 7,702 करोड़ का, और अगर अब देखें तो 7,100 करोड़ के आसपास निकल कर आ रही है। तो ओवरऑल तो गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन मार्च 2021 की अपेक्षा इसके अंदर बढ़ा देखने को मिल रही है। टोटल एसेट की बात करते हैं तो इसके अंदर तेजी का माहौल बना हुआ है। इकतीस हज़ार एक सौ इकसठ करोड़ के आसपास हम लोग को यहाँ पे टोटल एसेट देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, प्रमोटर्स की हिस्सेदारी लगभग सैंतीस दशमलव नौ आठ की है, एफ I S लगभग चौदह परसेंट के आसपास है, डी I S लगभग बीस परसेंट के आसपास है, और अगर पब्लिक की होल्डिंग की बात करते हैं तो सत्ताईस परसेंट के आसपास है, यानी कि दूसरी सबसे बड़ी होल्डिंग जो है वो पब्लिक की है। तो दोस्तों आई होप जिस तरीके की कंपनी है और आपने देखा फंडामेंटल मजबूत होते हुए नजर आ रहे हैं, खबरें भी पॉजिटिव इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही हैं, तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से थोड़ी बहुत क्वांटिटी इसके अंदर निवेश करने में कोई हर्ज नहीं है। और वैसे भी ये शेयर इस समय गिरावट के साथ में हम लोग को दिखाई दे रहा है, साढ़े ग्यारह साढ़े ग्यारह सौ रुपये से ऊपर के लेवल देखने को मिले थे, तो वहाँ से ये स्टॉक काफ़ी इस समय हल्का हो चुका है। तो कुछ क्वांटिटी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, कुछ अगर गिरावट पे आपको मिलता है तो वहाँ पर भी इसके अंदर ऐड की जा सकती हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं, Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप, UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा।
चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.